बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट सेशन में हमने डिस्कस किया कि एक्सचेंज रेट टारगेटिंग क्या है, यानी कि ये मॉनेटरी पॉलिसी स्ट्रैटेजी है एक्सचेंज रेट टारगेटिंग, जिसके अंदर एक्सचेंज रेट जो है वो नॉमिनल एंकर या इंटरमीडिएट टारगेट का रोल प्ले करता है। इस लेक्चर में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो एक्सचेंज रेट टारगेटिंग है, अगर मॉनेटरी पॉलिसी स्ट्रैटेजी ये बनाई जाए कि एक्सचेंज रेट को टारगेट करना है तो इसके क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं। इसका पहला एडवांटेज ये है कि जो कंट्रीज आजकल, आज के ज़माने में चूंकि बैरूनी दुनिया के साथ, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ कनेक्टेड होते हैं, यानी कि उससे गुड्स एंड सर्विसेज परचेज भी करते हैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से और उनको सेल भी करते हैं, यानी कि एक्सपोर्ट्स भी होती हैं, इंपोर्ट्स भी होती हैं। तो जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ ट्रेड हो रही है, चूंकि करेंसी की वैल्यू फिक्स कर दी है, तो इसका मतलब यह है कि ट्रेडेड गुड्स का इन्फ्लेशन जो है वो फिक्स कर दिया गया है, उसका एक टारगेट सेट कर दिया गया है। उसका फायदा आप अपनी इकानमी में समझ सकते हैं कि अगर एक्सचेंज रेट फिक्स हो, यानी कि एक्सचेंज रेट की वैल्यू एक जगह पे स्टेबल हो, वो चेंज ना होती हो, तो हमारी जितनी इंपोर्टेड गुड्स हैं उनकी प्राइसेस ना बढ़ें। उनकी प्राइसेस ना बढ़ें तो उनकी वजह से जो हमारी अपनी डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड गुड्स हैं, हमारी अपनी इकानमी की प्रोडक्शन वाली गुड्स हैं और सर्विसेज हैं, उनकी प्राइसेस जो उन ट्रेडेड गुड्स की प्राइसेस की वजह से बढ़ती हैं, फिर वो भी ना बढ़ें, तो इसका मतलब है आपकी इकानमी में इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम इस बेहतर तरीके पे कंट्रोल हो सकता है। किस तरीके से? ट्रेडेड गुड्स के इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के जरिए। दूसरी बात, जब आपका गुड्स जो ट्रेडेड गुड्स हैं उनका इन्फ्लेशन कंट्रोल हो गया और उसकी वजह से जो डोमेस्टिक गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनका इन्फ्लेशन भी उसकी वजह से कंट्रोल हुआ, तो इसका मतलब है जो इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशंस हैं वो एंकर होंगी, यानी कि जो प्रोड्यूसर है उसकी इन्फ्लेशन की एक्सपेक्टेशन ज्यादा नहीं होंगी। जब ज्यादा नहीं होंगी तो इसका मतलब है वो अपने प्राइस के जो कॉन्ट्रैक्ट्स करेगा अपने कस्टमर के साथ, वो ये बात ज़हन में रखते हुए करेगा कि फ्यूचर में इन्फ्लेशन ज्यादा नहीं होना। जो लेबर है वो जब अपने कॉन्ट्रैक्ट करेगी फर्म की मैनेजमेंट के साथ, तो वो निगोसिएशन के अंदर ये बात ज़हन में रखेगी लेबर यूनियन कि कल को इन्फ्लेशन रेट ज्यादा नहीं होना, इसलिए वो ज्यादा हायर वेजेस की डिमांड भी नहीं करेगी। तो इसका मतलब है कि एक्सपेक्टेशंस मैनेज होंगी, एंकर होंगी, और उसकी वजह से वेज इन्फ्लेशन कम होगा, उसकी वजह से प्राइस कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो लोअर इन्फ्लेशन के ऊपर होंगे। नतीजा क्या होगा? इकानमी में ओवरऑल इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। फिर हमने एक प्रॉब्लम पढ़ा था मॉनेटरी पॉलिसी का और उसको कई लेक्चर्स में डिस्कस किया था, टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम, जो कि ये है कि एक बहुत ऑप्टिमल प्लान होता है पॉलिसी मेकर का, लेकिन जो कि लॉन्ग टर्म में बड़ा बेनिफिशियल होता है, लेकिन शॉर्ट टर्म गेन के लिए, शॉर्ट टर्म फायदा उठाने के लिए पॉलिसी मेकर उस लॉन्ग टर्म प्लान पे कॉम्प्रोमाइज कर जाता है। यानी कि जो बड़ी अच्छी पॉलिसी लॉन्ग टर्म के लिए बनाई गई थी वो खुद ही टाइम इनकंसिस्टेंट हो जाती है, यानी कि वक्त के साथ वो एप्लीकेबल नहीं रहती। पॉलिसी मेकर के नज़दीक उससे डिविएट करना समटाइम्स शॉर्ट रन में बेनिफिशियल उसे नजर आता है। जैसे हमने कहा था कि प्राइस स्टेबिलिटी एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट है जो कि इकोनॉमी के लिए बहुत बेनिफिशियल है, लेकिन अगर पॉलिसी मेकर शॉर्ट टर्म में मॉनेटरी पॉलिसी को एक्सपेंशनरी कर दे तो उससे अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगी शॉर्ट रन में और आउटपुट बढ़ जाएगी। ये शॉर्ट रन का गेन है। इस गेन के लिए हो सकता है वो लॉन्ग टर्म की जो प्राइस स्टेबिलिटी है या उसका ऑब्जेक्टिव है वो पॉलिसी मेकर कॉम्प्रोमाइज कर दे। तो ये होता है टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम जो कि हम कई दफा डिस्कस कर चुके हैं और इसका सोल्यूशन भी हम पढ़ चुके हैं। इसका सोल्यूशन क्या होता था? इसका सोल्यूशन होता है कि डिस्क्रिशनरी पॉलिसी ही नहीं होनी चाहिए। पॉलिसी मेकर के पास इतनी डिस्क्रिशन ही नहीं होनी चाहिए कि वो अपने लॉन्ग टर्म गोल से डिविएट कर सके। तो अब सवाल ये पैदा होगा यहां कि क्या एक्सचेंज रेट टारगेटिंग अगर टाइम इनकंसिस्टेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व करता है? अगर करता है तो फिर लाजमी ये रूल बेस्ड पॉलिसी होगी, डिस्क्रिशनरी नहीं होगी। तो देख लेते हैं कि ये कैसे रूल बेस्ड बनती है। देखें, जब एक्सचेंज रेट को टारगेट करना है तो इसका मतलब है जब भी आपकी इकोनॉमी में करेंसी के ऊपर उसकी वीकनेस के लिए प्रेशर होगा, यानी करेंसी के ऊपर प्रेशर होगा, क्या मतलब कि वो करेंसी डिप्रिसिएट होने जा रही है या उसे डिवैल्यू करना पड़ेगा, उसके ऊपर स्पेकुलेटिव अटैक्स हो रहे हैं, या हमारी फॉरेन एक्सचेंज की अर्निंग्स कम है जबकि हमारी पेमेंट्स ज्यादा हैं, इसका मतलब आपकी करेंसी के ऊपर प्रेशर आएगा। अब जब ये प्रेशर आएगा तो सेंट्रल बैंक को क्या करना पड़ेगा? सेंट्रल बैंक को अपनी मॉनेटरी पॉलिसी टाइट करनी पड़ेगी, इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा ताकि जो आपकी फॉरेन पेमेंट्स हैं वो कम हो सकें, कैपिटल आउटफ्लो रुक सके, इंपोर्ट्स कम हो सकें। इसका मतलब यह है कि वो जो आपकी करेंसी के ऊपर प्रेशर है उस प्रेशर से आपकी करेंसी डिप्रिसिएट हो रही थी, और चूंकि आपने एक्सचेंज रेट का टारगेट अचीव करना है तो central bank is bound to contract its monetary policy, उसे कॉन्ट्रैक्शनरी बनाना पड़ेगा। ये उसकी डिस्क्रिशन नहीं है। अगर एक्सचेंज रेट का टारगेट अचीव करना है तो इसका मतलब है लाजमी फिर उसे करेंसी अपनी पॉलिसी को कॉन्ट्रैक्शनरी बनाना पड़ेगा। इसका मतलब है it is just like a rule based policy. Monetary authority के पास डिस्क्रिशन नहीं है कि भाई आपकी करेंसी डिप्रिशिएट होने जा रही है तो आप पॉलिसी ना टाइट करें, ये डिस्क्रिशन नहीं है। अगर एक्सचेंज रेट का टारगेट अचीव करना है तो फिर आपको पॉलिसी लाजमी टाइट करनी पड़ेगी। इसका मतलब यह है कि it is a kind of rule based policy, और जब आपको ये टारगेट हर सूरत में अचीव करना है तो वो जो शॉर्ट रन में पॉलिसी मेकर डिविएट कर सकता है लॉन्ग टर्म गोल से, वो यहां पे पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि जब भी मॉनेटरी पॉलिसी आप एक्सपेंशनरी बनाएंगे अनएम्प्लॉयमेंट कम करने के लिए या आउटपुट बढ़ाने के लिए, उधर से आपकी करेंसी डिप्रिसिएट हो जाएगी। अब अगर करेंसी को डिप्रिसिएशन से बचाना है तो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट शो करते हुए सेंट्रल बैंक जो है वो खुद से शॉर्ट टर्म गेन के लिए पॉलिसी को एक्सपेंशनरी नहीं करेगा। एक और चीज जो एडवांटेज है एक्सचेंज रेट टारगेटिंग का, हमने पहले भी पढ़ा कि मॉनेटरी पॉलिसी स्ट्रैटेजी ऐसी होनी चाहिए विच इज इजीली अंडरस्टैंडेबल. इससे क्या फायदा होता है? इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ती है, अनसर्टेनिटी कम होती है। और याद रखें, uncertainty also contributes to inflation. ज्यादा इन्फ्लेशन हो जाता है अगर आपकी इकोनॉमी में अनसर्टेनिटी बढ़ जाए। आप खुद देखें 2023 के अंदर पाकिस्तान में इन्फ्लेशन रेट बहुत हाई रहा। क्यों? इसलिए कि अनसर्टेनिटी बढ़ गई। तो एक्सचेंज रेट जो है ये इजीली अंडरस्टैंडेबल टारगेट है, यानी कि एक इलिटरेट बंदा भी हो वो भी ये समझ सकता है कि भाई तीन सौ रुपए का अगर आपने डॉलर की वैल्यू रख दी है, फॉर एग्जाम्पल, ये जरूरी नहीं है थ्री हंड्रेड ही हो, मैं ऐसे एग्जाम्पल दे रहा हूं कि थ्री हंड्रेड के ऊपर अगर आपने डॉलर की वैल्यू रख दी है तो ये टारगेट अचीव हो रहा है या नहीं हो रहा, पॉलिसी मेकर कितना सीरियस है अपने मॉनेटरी पॉलिसी के टारगेट को अचीव करने में, ये इजीली वेरीफाई कर सकता है एक इलिटरेट पर्सन भी। तो फिर इसका मतलब यह है कि अनसर्टेनिटी खत्म होगी, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की जो पॉलिसी है उसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, और उनमें से एक टाइम इनकंसिस्टेंसी के प्रॉब्लम का सोल्यूशन है और एक ट्रांसपेरेंसी का बढ़ना है जिससे अनसर्टेनिटी कम होगी। Thank you.